नागिन तीन के आने वाले इस सफते के खतरनक एपिसोड में क्या होगा जब विश्की बच्ची अपनी माँ को यानि विशाखा को पहचानने से इंकार कर देगी और विचारी घबराई होई विशाखा के लिए पेला कौन सा नया उपाई करेगी उस बच्ची को याद दिलाने के लिए कि विशाखा उसकी माँ है और सबसे बड़ा सवाल जानी साथू बाबा बेला को कौन सा नया उपाय देंगे जिसकी मदद से बेला उस बच्ची को याद दिला सके कि विशाखा उसकी मा है और आने वाले इस अफ़ते के होली वाला स्पेशल एपिसोड में क्या होगा ये सब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में लेकिन उससे पहले यदि अपने हमारे चेया को सब्क्राइब नहीं क्या है तो प्लीज सब्क्राइब कर ले और बाचो के बैल आइकन को भी दबा नागिन तीन का इस अफ़ते का होली वाला स्पेशल एपिसोड आपके लिए काफी धमाकेदार होगा और क्योंकि इस अफ़ते के एपिसोड में काफी बड़े बड़े ट्विश्ट आपको देखने को मिलेंगे और जहां पर विचारी विशाखा को सबसे बड़ा जटका त और यहां रुदराक्ष की माला उस बच्ची की मा यानि विशाखा ही उस बच्ची को पहना सकती है जिसकी वज़े से उस बच्ची को सारी बाते याद आ जाए और यहां काम विशाखा के लिए काफी स्यादा मुश्किल भी होगा और इसी वज़े से आने वाल एपिसोड मे आप होली का त्योहार देखेंगे और हुकुम की बच्ची अंधका आने वाल एपिसोड में होली के रंग में और पिछकारियों के साथ काफी स्यादा मस्ती करती हुई दिखाई देगी और काफी स्यादा लोगों को चोटे पहुचाने की कोशिश भी करेगी लेकिन तभी विशाखा उस समाई का फाइदा उठाकर बेला की दी हुई रुद्रक्ष की माला को उसकी शैतानी बच्ची के गले में डाल देगी और इसके अंजाम के रूफ वो शैतानी बच्ची काफी स्यादा शांत हो जाएगी और बिचारी विशाखा के आँखों में आसू आ जाएगे और क्योंकि वो छोटी सी बच्ची विशाखा को मा कहकर पुकारेगी और यह सिंध काफी स्यादा इमोशनल आपको देखने को मिलेगा और लेकिन उसके बाद वही जगे हुकुम भी आ जाएगा और उस बच्ची को विशाखा से अलग करने की कोशिश करेगा लेकिन मसा तो तब आएगा जब वो बच्ची हुकुम के खिलाफ हो जाएगी और आप यह सब आने वाले एपिसूड में देखने के लिए कितना एकसाइटेड हो और आप यह सबते का इमोशनल एपिसूड देखेंगे या नहीं यह हमें अपनी राइक कॉमेंट में सरूर बताएं और आप प्लीज इस वीडियो को लाइक कर और जादा से जादा शेयर करें प्लीज सब्सक्राब कर लें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में टेक केर